जिस तरीके का इन्वायरमेंट अभी बीजेपी में नफरत का, जहर का, गाली गलौज का चल रहा है, देखो जानवर और ना समझ में कोई फर्क नहीं है। ये लोग जानवर से भी बदतर है, जानवर भी सही। पप्पू यादव के बारे में बोलियन, हम जवाब नहीं देते हैं, हम लकीर खींचते हैं। शीशे के घर में रह के पत्थर फेंकेंगे। इन लोगों का पूरा कुकर्म का का चिट्ठा है मेरे पास। हाथी चले बाजार, कुत्ता भूखे हजार। कुत्ता जब रात में भूकने लगे तो रोटी फेंक के आगे बढ़ो, उस पर लाठी पत्थर ना चलाओ और भौं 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 करेगा।
नमस्कार, मैं हूं अनुकुल तिवारी और आप live cities देख रहे हैं। देखिए, आप सभी जान रहे हैं कि संसद भवन में Ramesh Bidhuri ने दानिश अली को उग्रवादी, आतंकवादी और बहुत सारी बातें कह दी। हमारे साथ जाप सुप्रीमो पप्पू यादव मौजूद हैं। सवाल बस इतना रहेगा कि आप इसको किस तरह से देखते हैं कि संसद भवन में कोई किसी को आतंकवादी कह देता है, उग्रवादी कह देता है, आप इसको किस तरह से देख रहे हैं?
देखिए, पहले तो मैं यह कहूँगा कि जो सदन का फ्लोर था नेहरू जी के पहले, अंग्रेज के समय में भी, उसके बाद भी, आज तक हर चीज की मर्यादाएं रही हैं। अटल बिहारी वाजपेयी तक सदन की मर्यादाएं रही हैं। बहुत कुछ के बावजूद भी कभी भी मूल्यों का उल्लंघन नहीं हुआ। मैं समझता हूं कि व्यक्तिगत रंजिश का सामाजिक और राजनीतिक जीवन में कोई महत्व नहीं है। वैचारिक बातें होती हैं, इंटेंशन जो होता है गाली गलौज का नहीं होता है। मैं फिर कहता हूं कि कोई दल खराब नहीं होता है, व्यक्ति से, लोहिया से समाजवाद, जेपी से समाजवाद, गांधी, नेहरू, सुभाष चंद्र बोस से कांग्रेस, लाला लाजपत राय, सरदार पटेल से कांग्रेस, किसी की विचारधारा से कोई संस्था बनती है।
अगर पप्पू यादव जी।
और, और देश में विधानसभा हो या लोकसभा, या कंप्लीट रूप से गीता, कुरान, बाइबल, रामायण, इन ग्रंथों से, उनकी संस्कृति और विचारधारा से। भगत सिंह ने भी बम पटके थे सदन के भीतर, किसी को आहत नहीं किया था, अंग्रेज को गाली नहीं दी थी, ठीक है।
अगर संसद भवन में आप रहते, पप्पू यादव अगर संसद भवन में रहते, हाँ
मैं, मैं मेरी बात सुनिए ना, जो अब होता है, आज होता है, या पहले भी बहुत सारी गर्माहट हुई है,
जी, हम्म।
मैं इतना जानता हूं, मनुष्य के जीवन में अहंकार का कोई जगह नहीं है। जहां अहंकार है वहां रावण, यजीद, कंस है।
चलिए, तो अगर आप रहते, देखिए सवाल बस इतना है जी।
अट्ठास जिस तरीके से सुनिए, जिस तरीके से वहां अट्ठास किया गया, रविशंकर जी या अन्य मंत्री, तो लगा रावण का अट्ठास है, इतना अहंकार है।
हम्म।
और अहंकार तो मिटता ही है, कोई नहीं रोक सकता। अब देखिए, मैं बड़े मियाँ तो बड़े मियाँ, छोटे मियाँ सुहान अल्लाह, खड़े होकर के बेटा पेशाब कर रहा था, उसको बोला चलो बाप को कहते हैं, तो बाप तीन महले पर से पेशाब कर रहा था। तो रोपिएगा बबूल, खाइएगा खजूर। जिस तरीके का इन्वायरमेंट अभी बीजेपी में नफरत का, जहर का, गाली गलौज का चल रहा है, या आप उठा करके देखिए ना, कोई भी चीज उठा के देखिए, मणिपुर को से लेके या प्रज्ञा से लेके दुनिया में जितनी चीजों को आप उठा के देखिएगा, वो ट्रेंड है कि तुम जितना मुसलमान को, दलितों को गाली दे सकते हो, जितना नफरत पैदा कर सकते हो, चाइना के बारे में ये नहीं बोलेंगे, अमेरिका के बारे में नहीं बोलेंगे, ठीक है, इजराइल के बारे में नहीं बोलेंगे, लेकिन पाकिस्तान के बारे में, बांग्लादेश और श्रीलंका के बारे में नहीं बोलेंगे, क्योंकि उससे इसको सेंटिमेंट बन जाता है। ये हमेशा सियासत के लिए समाज में लिंग, भाषा, क्षेत्र, जाति, धर्म को सामने रख के नफरत पैदा करना, और फिर इतना ही नहीं, बाहर कुछ भीतर कुछ, नियत कुछ, कथनी कुछ करनी कुछ, बोलेंगे कुछ भीतर कुछ, ये सब कुछ बीजेपी के कुछ नेताओं के खून, सांस और संस्कार में हो गया है।
बीजेपी वाले अगर आपको ही संसद में बोल देते, आप अगर कुछ बोल रहे होंगे या फिर बैठे होंगे, आपको अगर बाहुबली बोल देते, गुंडा बोल देते, कुछ और बोल देते, तो आप क्या करते?
देखिए, एक तो
Pappu Yadav क्या करते?
देखिए देखिए एक बात तो आप समझिए, बोलने की स्वतंत्रता सबको है। इंदिरा गांधी को भी क्या शब्द नहीं बोलते थे, भगवान को गाली नहीं दी गई, पब्लिक ने बुद्ध को मार जूता से भगा नहीं दिया, जीसस क्राइस्ट को सूली पर नहीं लटका दिया, कृष्ण को गुजरात नहीं भेज दिया, द्रौपदी का चीरहरण भाइये ने किया, महाभारत हुआ ना।
हम्म। हम्म।
ऐसे लोगों के कारण ही तो दुनिया में महाभारत होती है। सीता की अग्नि परीक्षा बेटा नहीं लिया ना, गुरु गोविंद के चारों बच्चों को चिनार में चुना दिया ना, कि नहीं?
मतलब आप चुपचाप सुनते अगर आपको कोई गुंडा बाहुबली बोलता तो?
यार आप पहले तो सुनो यार, इस देश की संस्कृति बदलने की रही है, बदला लेने की नहीं रही है। जो बदला लेने वाले लोग होते हैं वो कभी नहीं बदलते।
ये लोग बदला लेने वाले हैं, बदलने वाले नहीं। इसीलिए देश गर्त में जा रहा है। हम होते तो ऐसी परिस्थिति ही पैदा नहीं होती।
मतलब कोई बोल नहीं पाता।
हम होते, हम ये हालात पैदा नहीं होने देते। हमारा तर्क बिल्कुल अलग है। और एक बात समझिए, आकाश पे थूक फेंकने से उसी के मुंह पर पड़ता है। ऊंट बैठियो जाता है तो गधा से ऊंचा होता है।
हम्म।
पेखाना पर जितना पत्थर मारिएगा छींटा आप ही पर पड़ेगा। ये लोग गोबर तो काम भी आता है निपने और बो, बोरनी में, सुगर का गूं तो किसी काम नहीं आता है। बीजेपी वर्तमान जो बीजेपी के टीम है वो जहर ही पैदा करता है। और कुछ लोग इधर भी, हम बीजेपी की बात नहीं करेंगे,
सबकी बात बोल रहे हैं।
हम इधर भी देख लेंगे। सर, ताकत तो हमें भी है, साम दाम दंड भेद के साथ सब चलता है कि नहीं चलता है?
जी।
साम दाम दंड भेद सब। आप हमको बताइए, क्या इंदिरा गांधी जी के पास ताकत नहीं थी? ताकत थी तब ना पाकिस्तान बांग्लादेश को अलग कर दिया। ताकत थी तब नहीं अमेरिका को शांत कर दिया, चाइना को औकात दिखाया। ताकत इंसान को बचाने में लगाओ ना, है मेरे पास ताकत। पप्पू यादव को कोई गाली देता
हम्म।
तो हम मुस्कुरा करके यह समझते कि ये नादान है, ना समझ है, बेवकूफ है, इस पर दया किया जा सकता है, कृपा किया जा सकता है, बदला नहीं लिया जा सकता।
सामने कोई भी रहते तो कृपा कर देते।
दया करते, कृपा करते। देखो, जानवर और ना समझ में कोई फर्क नहीं है।
हम्म।
ये लोग जानवर से भी बदतर है, जानवर भी सही, ये लोग जानवर के लायक भी नहीं है। इन लोगों को जंगल में भेज दोगे तो जंगल का जानवर भाग जाएगा। ये लोग जानवर से खतरनाक है। इन लोगों को शहर में, सदन में रहने के लायक नहीं है। मैं आपको बहुत क्लियर कह दूं, पप्पू यादव के बारे में आप ऐसा समझिए
जी।
कि जो परिस्थितियां पैदा हुई,
हम्म।
अब हमारे देश में गोदी मीडिया से खतरनाक कौन, जो ऐसे चीजों को प्रोटेक्ट करती हो।
ये माहौल बन गया है इस देश का। इसीलिए उन लोगों को लगता है कि हमारा वोट सुरक्षित है इसी से। आंख में गुंडी फेंक देंगे, फाड़ देंगे,
हम्म। ये सब बोलते हैं।
वही तो कह रहा हूं।
हाँ।
अब वोटर भी को लगता है बाप रे बाप हमारे नेता दल के मियां के ठासिए,
हम्म।
दल के बाभन के एन ठासिए ते यादव के नेता है, राजपूत के नेता, देख लो कि नहीं, देखे कि नहीं।
हाँ।
आ, एक बार राजपूत को बोला, बोला है को करनी सेना गाली गलौज नहीं करता है, सब करता है।
जी।
कौन जाति है जो जहर नहीं है? कौन जात? सर जहर मेरा साफ है। यदि देशभक्ति और प्रेम भक्ति होती तो इंदिरा गांधी को गोली नहीं लगती।
हम्म।
कहीं धर्म और के प्रति कट्टरवाद था तब तो गोली लगी।
हम्म।
सिर्फ इस मुसलमान कट्टर नहीं है, हर जाति के लोग अपने जाति को लेके कट्टर हो गया है। जबकि सही सुनता थी, प्रेम था, उसमें एक जाति गरीब और एक ब्राह्मण। गरीब जो जाति है ब्राह्मण, आज भी उसमें बहुत एग्रेशन नहीं है। लेकिन दलित में ही पासवान को कोई आंख दिखा के दिखा दे, राम को कोई आंख दिखा दे, दिखा दीजिएगा। चंद्रशेखर रावण को आंख दिखा दीजिएगा, है औकात तो दिखा दीजिए। तो चंद्रशेखर रावण जी को बोल लेते, ये पूरा पूरा दलित एक हो जाता।
नहीं बोल पाते।
सर मुसलमान कभी एग्रेशन नहीं दिखाया है, उसको लगता है ये भारत मेरा है। राम मंदिर निर्णय के बाद मुसलमान स्वीकार किया कि नहीं? कहां खून खराबा हुआ? सर मुसलमान चाहता है हिंदुस्तान अमन से रहे, और ये लोग चाहते हैं मां बहन गाली गलौज के बाद में पप्पू यादव, आप समाज और इंसानियत को करके दिखाओ ना। बेटी के सवाल पर मैंने आपको कहा है कि नहीं,
हम्म।
कि नहीं कहा?
बिल्कुल।
झांसी की रानी बंदूक उठाई थी कि नहीं? फूलन देवी बंदूक उठाई थी कि नहीं? हम आपसे पूछ रहे हैं।
हम्म।
लक्ष्मीबाई तो लड़ने गई थी कि नहीं?
बिल्कुल।
ऐसे सरे हुए लोगों को निकाल के फेंक देने की जरूरत है। सर, एक छोट भैया जिसका कोई, जिसको हम कभी-कभी यूट्यूबर कोई पप्पू यादव के बारे में भी बोल देता है, उसको यह समझ नहीं है
हम्म। हम्म।
कि पप्पू यादव मुंह फेर ले, आंख बंद कर ले, तो जितने फॉलोवर और जितना समाज है, आज पप्पू यादव को आप ठेस पहुंचा दो, एक भी जाति का यूथ छोड़ेगा आपको, एक भी गरीब आदमी छोड़ेगा?
जी।
आप टच करके देखो तो। लेकिन मैं ऐसे चीजों को तवज्जो नहीं देता। बहुत सारे अपराधी बहुत सारे चीज सोचते हैं पप्पू यादव के बारे में।
हम्म।
जब मैं लड़ता हूं तो कोई आज से मेरी लड़ाई है, माओवादी से लड़े, नक्सल से लड़े,
हम्म। सबसे लड़के बैठे हुए।
हर अपराधी माफियाओं से लड़े, पांच छह चीफ मिनिस्टर से लड़े, हर सिस्टम से लड़े।
हाँ। अभी इतना बोल रहे हैं भाजपा के सांसद जो मौजूद हैं वो फिर बोलेंगे आपको तो क्या करिएगा?
सर मैं एक बात बोलूं,
हाँ। जी।
सूप बाजे तो बाजे, चलनियों बाजे, शीशे के घर में रह के पत्थर फेंकेंगे। इन लोगों का पूरा कुकर्म का, का चिट्ठा है मेरे पास। कितने कपड़े बदलते हैं, रंग बदलते हैं ये लोग, और कहां कहां से माल कमाते हैं सब पता है। पप्पू यादव के बारे में बोलियन, हम जवाब नहीं देते हैं, हम लकीर खींचते हैं
हम्म। लकीर खींचते हैं
जी। और ऐसे लोगों को लोकतंत्र में जनता के द्वारा जवाब देना चाहिए। और मैं यह जवाब उम्मीद करूंगा अरविंद केजरीवाल और कांग्रेस से, सही मायने में आप हिंदुस्तान और इतिहास को बचाना चाहते हैं, संविधान को, तो आप दिल्ली में दोनों मिलके लड़िए और ऐसे कीचड़ के गंद को, गंदगी को, शुगर के पैखाने को खत्म करिए। और पप्पू यादव
जी।
सूरज को और चांद को ऐसे देखना पड़ता है, समझे?
हम्म।
हाथी चले बाजार, कुत्ता भूखे हजार।
हम्म।
कुत्ता जब रात में भूखने लगे तो रोटी फेंक के आगे बढ़ो, उस पर लाठी पत्थर ना चलाओ और भौं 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 करेगा।
चलिए देखिए, हाँ।
इसलिए भौं भौं, ये लोग कुत्ता से भी बदतर है। ये लोग रोटी टुकड़ा फेंकते जाओ, ये लोग वार्ड काउंसलर के जीतने के लायक नहीं है। जिस दिन बीजेपी आरएसएस छोड़ दे, ये लोग वार्ड काउंसलर नहीं जीतेंगे। हमेशा ये हो जाएगा, वो हो जाएगा, सो नहीं। ताकतवर आदमी हमेशा गाली नहीं देता। ताकतवर आदमी पेशेंस रखता है, शांत रहता है और समय पर लोकतंत्र बचाने के लिए ऐसे आदमी को मिटा देता है।
चलिए देखिए, जाप सुप्रीमो पप्पू यादव क्या कुछ बोले हैं भाजपा के सांसद को और संसद भवन को लेकर जो विवाद छिड़ी है उस पर किस तरह से गरमाए हैं वो आपने सुन लिया। तो बस live cities के साथ बने चैनल को सब्सक्राइब कर पेज को लाइक कर। धन्यवाद।